हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आपका आपके YouTube channel study with Vikrant में स्वागत करता हूं। और इसमें हम आज देखेंगे दोस्तों दिल्ली एसआई की जो परीक्षा हुई थी 2019 में दिसंबर में, 12 दिसंबर को 2000 हुआ था और 19 में हुआ था, उसका हम डिस्कशन करेंगे। इसमें हमने 50 क्वेश्चन को शामिल किया है। तो दोस्तों 50 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, वन टू वन क्वेश्चन। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है, सितंबर 2019 में association of world election body association of election body A W E B की वर्ष 2019-21 की अवधि के लिए को अध्यक्ष बनाया गया है। तो अध्यक्ष किसे बनाया गया है? ए डब्ल्यू ई बी की, ए डब्ल्यू ई बी का। तो इसमें ए है सुनील अरोरा और बी है ओम प्रकाश रावत और सी है अशोक लवासा, डी है सुनील चंद्रा। तो दोस्तों जो आपका बनाया गया है ए सुनील रावत को, सुनील अरोरा को बनाया गया है। Sunil Arora A W E B के अध्यक्ष हैं। इसमें हम व्याख्या देख लेते हैं। हम व्याख्या भी हमने दिया है, अभ्यास प्रश्न भी हमने दिया है, आपको उसे कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो अभ्यास प्रश्न है कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त C E C chief election commission Sunil Arora की आ, को कई देशों के निर्वाचन संस्थाओं के वैश्विक अध्यक्ष के वैश्विक संगठन association of election body, association of the election body E W E B का अध्यक्ष दो वर्ष के लिए नियुक्त किया गया है। अरोड़ा ने रोमानिया के लोन मिक रलास्कू का स्थान लिया है। तो दो वर्षों के लिए सुनील अरोड़ा को ए डब्ल्यू ई बी का अध्यक्ष बनाया गया है। दूसरा क्वेश्चन है, उपग्रह को जब एक बार कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है तो इसकी गति को नियंत्रित करने वाला एकमात्र बल होता है घर्षण, गुरुत्वाकर्षण, सी लोच और डी ईंधन चलित। ए है घर्षण, बी गुरुत्वाकर्षण, सी लोच, डी है ईंधन चलित। तो दो दूसरे में आपका राइट आंसर है वाई बी, बी मतलब गुरुत्वाकर्षण। तो गुरुत्वाकर्षण आपका राइट आंसर है दूसरे में, तो B is the correct answer. अब हम आते हैं नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है, पृथ्वी के चक्कर लगाने वाले उपग्रह पर गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा कार्य किया जाता है। निम्नलिखित में कौन सी विशेषता समान वृत्तीय गति के लिए सही है? ए वेग सदैव वृत्त की त्रिज्या के लंबवत होता है। वेग सदैव वृत्त की त्रिज्या के लंबवत होता है।
बी है पिंड की चाल स्थिर रहती है, सी है पिंड का वेग अनवरत परिवर्तित रहता है, और इसमें डी है दूरी सदैव विस्थापन के बराबर होती है। तो दूरी सदैव विस्थापन के बराबर होती है। तो तीसरे में आपका राइट आंसर है डी, दूरी सदैव विस्थापन के बराबर होती है। तो दोस्तों जिसने भी डी इसमें ऑप्शन सही लगाया होगा उसका क्वेश्चन सही होगा, आंसर सही होगा। चौथा है भारतीय खिलाड़ी लक्ष्य सेन एक खिलाड़ी हैं। तो भारतीय खिलाड़ी लक्ष्य सेन किससे संबंधित है? बैडमिंटन से, जूडो से, कबड्डी से, कुश्ती से। तो चौथे में आपका जो राइट आंसर है, चौथे में ए आपका राइट आंसर है, मतलब कि लक्ष्य सेन एक बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। तो लक्ष्य सेन बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। लक्ष्य सेन एक भारतीय जूनियर खिलाड़ी हैं और इसमें तो बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। Lakshya Sen B W F ranking में पुरुष वर्ग में एकल वर्ग में बत्तीसवें स्थान पर काबिज हैं। तो बत्तीसवें स्थान पर काबिज हैं लक्ष्य सेन, जिसका संबंध बैडमिंटन से है। पांचवा क्वेश्चन है, दिए गए तत्वों में से कौन सा तत्व, कौन सा तत्वों की आवर्त श्रेणी में प्रथम स्थान पर है? तो प्रथम स्थान पर कौन है इसमें, इसमें से आपको बताना है, ना कि आपको हाइड्रोजन हीलियम बता देना है। इसमें से ए है पोटेशियम पहला है, बी नियान पहला है, सी सिलिकॉन है, डी सोडियम है। तो जो इसमें आपका पाँचवें में राइट आंसर है, पाँचवें में राइट आंसर है बी। तो नियान पहले स्थान पर आता है। तो इन सब में पोटेशियम, नियान, सिलिकॉन, सोडियम में से नियान पहले स्थान पर आता है, नियान। अब हम आते हैं नेक्स्ट, उसमें आपको देख लेते हैं ऑप्शन जो है, इसमें व्याख्या दिया है हमने, एक्सप्लेन किया है, एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। नियान यानी एक रासायनिक तत्व है, इसका परमाणु क्रमांक दस है। तो नियान का परमाणु क्रमांक कितना है? दस है। यह आवर्त सारणी के अठारहवें समूह में अक्रिय गैस है, जिसे हम नोबेल गैसें कहते हैं, अक्रिय गैसों में रखा गया है। रमजे और ट्रेवर्स ने अठारह सौ अट्ठानवे में इस गैस की खोज की थी और वायु से इसे प्राप्त किया था। तो नियान अक्रिय गैस है, नोबेल गैस है, अठारहवें समूह में रखा गया है और इसकी खोज रैमजे, जॉर्ज रैमजे और ट्रेवर्स ने अठारह सौ अट्ठानवे में की थी और वायु से इसे प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य कोशिकाओं में डीएनए, डीएनए मतलब डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड और डीएनए से आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड तथा तक अनुवांशिक जानकारी के प्रवाह की प्रक्रिया को कहा जाता है। सामान्य कोशिकाओं में डीएनए से आरएनए तक अनुवांशिक जानकारी के प्रवाह की कोशिक प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रतिलेखन, स्थानांतरण, सी अनुवाद और डी है परिवहन। तो सामान्य कोशिकाओं में डीएनए से आरएनए तक अनुवांशिक जानकारी जो प्रवाहित होती है उसे हम कहते हैं प्रतिलेखन। तो उसे हम प्रतिलेखन कहते हैं। तो आपका A is the correct answer, तो ए आपका सही आंसर होगा। सातवां है overseas citizen of India OCI, OCI overseas overseas citizen, overseas citizen of India OCI के संदर्भ में निम्नलिखित कथन है। तो आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। ये है यह उन सभी विदेशी नागरिकों के लिए उपलब्ध नहीं है जो जिनके माता-पिता या दादा-दादी या परदादा परदादी पाकिस्तान, बांग्लादेश के नागरिक थे। एक ओसीआई को केवल 10 वर्षों की अवधि के लिए बहुविध प्रवेश वीजा दिए जाते हैं। एक ओसीआई को अनुसंधान कार्य जिसके लिए विशेष अनुमति की आवश्यकता होती है को छोड़कर सभी गतिविधियाँ करने की अनुमति है। और डी है 26/1/1950 को कोई भी विदेशी नागरिक जो भारत का नागरिक बनने के लिए पात्र था वह इसके लिए पात्र है। अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को, हाँ दोस्तों बस यहाँ पर हम रोक देते हैं कि पात्र है जो छब्बीस, छब्बीस जनवरी एक, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो विदेशी नागरिक थे भारत के नागरिक बनने के लिए पात्र था। तो इसमें आपको बताना था कि ओसीआई, इसमें आपको बताना था कि ओसीआई के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो आपका जो कथन सही है वह है दूसरा वाला। दूसरा वाला मतलब कि एक ओसीआई को केवल 10 वर्षों की अवधि के लिए बहुविध वीजा प्रदान किए जाते हैं। तो बी आपका सही है। एक ओसीआई को, एक ओसीआई कार्ड धारक को 10 वर्षों के लिए बहुविध वीजा प्रदान किए जाते हैं। एक ओसीआई को केवल 10 वर्षों के लिए बहुविध वीजा प्रदान किए जाते हैं। 10 वर्षों के लिए आपको याद रखना है। और हम नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को प्रसिद्ध इरविन घोषणा में शामिल था। तो आपका यहाँ पर आठवां क्वेश्चन शामिल हो जाता है। आठवां क्वेश्चन है अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को प्रसिद्ध इरविन घोषणा में शामिल था। भारत के लिए एक अधिराज्य का दर्जा, भारत में सार्वभौमिक बालिग मताधिकार, रियासतों का शेष भारत के साथ संपूर्ण एकीकरण और डी है रियासतों की स्वतंत्रता। तो जो इसमें आपका राइट आंसर है कि अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को प्रसिद्ध इरविन घोषणा में क्या शामिल था, तो इसमें शामिल था कौन सा क्वेश्चन है ये? ये क्वेश्चन था आठवां। तो आठवां क्वेश्चन में अगर हम आपको बताएं तो इसमें भारत के लिए एक दर्जे का दर्जा, भारत में सार्वभौमिक बालिग मताधिकार, और इसमें सी था रियासतों का शेष भारत के साथ संपूर्ण एकीकरण, और डी है रियासतों की स्वतंत्रता। तो जो आठवें में आपका राइट आंसर है वह ए, भारत के लिए एक अधिराज्य का दर्जा इरविन समझौते में, इरविन घोषणा पत्र में बताया गया था, मैनिफेस्टो में बताया गया था कि प्रदान कर दिया जाएगा एक अधिराज्य का दर्जा। नौवां क्वेश्चन है, आयन मंडल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह सौर और ब्रह्मांडीय विकिरण द्वारा आयनित होता है। बी है, यह समताप सीमा स्ट्रेस्टोपेज स्ट्रेस्टोपेटेज और के ठीक ऊपर स्थित है, जो इसको हम कहते हैं, और जो तीसरा क्रम होता है इसका स्ट्रोपेटेज का। और इसमें सी है, इसमें आवेशित ऋण होते हैं। पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पृथ्वी पर वापस, पृथ्वी द्वारा वापस पृथ्वी की ओर परिवर्तित हो जाती हैं। निम्नलिखित में से तो परिवर्तित हो जाती हैं, यहाँ पर आपको बताना था। इसमें जो आपका राइट आंसर है वह है बी, यह समताप सीमा के ठीक ऊपर स्थित है। यह समताप सीमा के ठीक ऊपर स्थित है। अब हम आते हैं दसवें क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन है, यहाँ से शुरू हो जाता है दसवां क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसे 2019 का राइट लाइवलीहुड अवार्ड प्राप्त नहीं हुआ है? तो, तो किसे प्राप्त नहीं हुआ है? Drone Lawrence, Greta Thunberg, Aminata Haidar, Guo Jianami Jianmi. तो दसवें में जो आपका राइट आंसर है, दसवें में राइट आंसर आपको बी है। यहाँ पर 25 दिसंबर 2019 को द राइट लाइवलीहुड फाउंडेशन द्वारा वर्ष 2019 के लिए राइट लाइवलीहुड अवार्ड प्रदान करने की घोषणा की गई। यह पुरस्कार, जिसे वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया जाता के नाम से जाना जाता है, तो वैकल्पिक वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है। वर्षगांठ मना रहा है और चार व्यक्तियों को स्वीडन की प्रसिद्ध जलवायु कार्यकर्ता ग्रेटा थुनबर्ग, आप जानते होंगे कि तेरह वर्ष की हैं ये, इन्होंने जो स्वीडन में है वहाँ पर इन्होंने संसद भवन के सामने प्रदर्शन किया। इसके लिए चर्चा में आई तो कई बार इन्होंने कई विभिन्न सम्मेलनों में भाषण भी दिया। तो चार व्यक्तियों को दिया गया है इस बार का लायल नोबेल पुरस्कार, वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार। उसमें ग्रेटा थुनबर्ग, मोरक्को की अमीनाता हैदर, चीन में महिलाओं के अधिकार के लिए काम करने वाली वकील गुओ जियानामी जियानामी और ब्राज़ील के अमेजन के जंगलों को बचाने के लिए उसकी भूमिका निभाने वाली डवी को कोपेनावा डवी कोपेनावा। तो इसमें आपका बी आंसर सही है। तो बी इसमें आपका नहीं प्राप्त हुआ है। तो इन ग्रेटा थुनबर्ग को भी प्राप्त हुआ था, अभिनेता को भी, गो जिमने को, ड्रोन लॉरेंस आपका सही है। तो ये आपका सही आंसर होगा। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस स्थान पर पुरातत्वविदों की पांच जंगली कुत्ते और बारहसिंगा के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो किस स्थान पर पुरातत्वविदों को पांच जंगली कुत्तों और बारहसिंगा के बारहसिंगा के सींग के अवशेष प्राप्त हुए हैं? ये है गुपकल, उतनुर, बुर्ज होम और दूसरा था कुपगल। तो इसमें आपका सही आंसर है बी, बी आपका बुर्ज होम में मिला है। तो बुर्ज होम में मिला है बारहसिंगा के सींग और जंगली कुत्तों के अवशेष। बारहवां क्वेश्चन है कि विश्व मुक्केबाज चैंपियनशिप में निम्नलिखित में से कौन सी महिला मुक्केबाज अपने प्रथम प्रवेश में फाइनल में पहुंचने का गौरव प्राप्त नहीं कर पाई? जमुना बोरो, मजरानी, सैनिया चहल, सरजू बाला देवी। तो बारहवें में जो आपका सही आंसर है ए जमुना बोरो। तो जमुना बोरो फाइनल में पहुंचने का स्थान प्राप्त नहीं कर पाई विश्व मुक्केबाज चैंपियनशिप में। तेरहवां है विभिन्न पर्यावरण संरक्षण संधियों, प्रोटोकॉल और उनसे संबंधित स्थानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी का सही मिलान नहीं है? जैविक विविधता पर सम्मेलन नगोया, खतरनाक अपशिष्ट पदार्थों के सीमा पार स्थानांतरण के नियंत्रण पर सम्मेलन बेसिल सम्मेलन बेसल प्रोटोकॉल, और सी है जैव सुरक्षा पर जोना, और डी है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में कुछ खतरनाक रसायनों और कीटनाशकों से संबंधित पूर्व सूचित सहमति पर कार्य प्रणाली सम्मेलन स्टॉकहोम। तो तेरहवें में जो आपका राइट आंसर है वह पहला ही है। पहला है जैविक विविधता पर सम्मेलन नगोया, नगोया सम्मेलन जो जैविक विविधता पर हुआ है वही आपका सही आंसर है। सही आंसर नहीं है, मतलब मिलान नहीं है।
चौदहवां है, निम्नलिखित दिल्ली के सुल्तानों में से किस, किसने अपने जन्म को महान बताने के लिए प्राचीन नाम अफरासिया का वंशज बताया? तो किसने बताया? अलाउद्दीन खिलजी ने, कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, बलबन ने और डी है इल्तुतमिश ने। तो जो आपका चौदहवें में राइट आंसर है वह सी, बलबन ने। तो बलबन ने अपना अफरसिया का वंशज बताया। निम्नलिखित में से किस प्रागैतिहासिक भारतीय स्थल पर होमो इरेक्टस मानव की खोपड़ी पाई गई है? होमो इरेक्टस, तो होमो इरेक्टस की खोपड़ी पाई गई है पंचमढ़ी में, पंचमढ़ी में, पटने में और हथनोरा में और संगन कल्लू में। तो जो पंद्रहवें में आपका राइट आंसर है वह है सी। तो हथनोरा में, हथनोरा में होमो इरेक्टस मानव की खोपड़ी पाई गई है। और सोलहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारत के संविधान की समवर्ती सूची में उल्लिखित नहीं है? तो आपको बताना है कि समवर्ती सूची में कौन सा विषय उल्लिखित नहीं है। समवर्ती सूची मतलब कि जो दोनों में शामिल होता है, जैसे केंद्र में भी और केंद्र में भी और राज्य में भी, केंद्र में भी राज्य में भी। तो केंद्र में संघ में, संघ में विषय हैं, संघ में सत्तानवे, सत्तानवे, फिर राज्य में है सत्तानवे, यहाँ पर है संघ में विषय, फिर यहाँ पर है छाछठ और राज्य में है, तो उसमें जो समवर्ती में है वह छियालीस है, सत्तानवे छाछठ सैंतालीस छियालीस। अब आते हैं इसमें आपका सही आंसर जो था वह है, आपका जो इसमें सही आंसर था वह था बी। बी मतलब बैंकिंग। तो बैंकिंग जो है समवर्ती सूची में शामिल नहीं है। अब आते हैं नेक्स्ट है बैंकिंग। आपका दोस्तों जो बैंकिंग शामिल है वह संघ की सूची में शामिल है। बैंकिंग की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की जिम्मेदारी। गैनीमेड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? यह शनि ग्रह के चारों ओर घूमता है। यह एकमात्र चंद्रमा है जिसे अपने स्वयं के अतिरिक्त आंतरिक रूप से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के लिए जाना जाता है। यह बुध ग्रह से बड़ा है। यह हमारे सौरमंडल का विशालतम प्राकृतिक उपग्रह है। तो उन्नीसवें में आपका जो राइट आंसर है वह है ए। ए मतलब यह शनि ग्रह के चारों ओर घूमता है, तो यह शनि के चारों ओर घूमता है। A is the right answer. सत्रह में संविधान प्रथम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा निम्नलिखित में से किस अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था? नौवीं, आठवीं, दसवीं, सातवीं। तो जो आपका सूची जोड़ा गया था वह जोड़ा गया था नौवीं अनुसूची।
दोस्तों हम देखते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन, और उन्नीसवां क्वेश्चन है मध्यकालीन सूफी, सूफी परंपरा के संदर्भ में वली शब्द का क्या अर्थ है? मध्यकालीन सूफी परंपरा के संदर्भ में वली शब्द का क्या अर्थ है? तो ए है सत, क्रम, शिष्य, आश्रम। तो जो वली शब्द का अर्थ है ये है इसमें आपका सत, सत is the right answer, ये आपका सही आंसर है। और बीसवां है सितंबर 2019 तक सबसे कम उम्र के भारतीय ग्रैंड मास्टर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ? सितंबर 2019 तक सबसे कम उम्र के भारतीय ग्रैंड मास्टर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ? Parimarjan Negi, D, D Gukesh, R Prag, R Praggnanandhaa और रौनक साधवानी। तो जो विश्व में आपका राइट आंसर है वह है बी। तो आपका B is the right answer. D Gukesh को सबसे कम उम्र में सितंबर 2019 तक ग्रैंड मास्टर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है, पूछा गया था यही। और इक्कीसवां है निम्नलिखित में से किस शहर से कारवार होकर नेत्रावती नदी बहती है? किस शहर से होकर नेत्रावती नदी बहती है? ए है शिवमोगा, मैंगलुरु, कारवार और डी है बेंगलुरु। तो किस शहर से होकर नेत्रावती नदी बहती है? ए है शिवमोगा, बी मैंगलुरु और सी है कारवार और डी है बेंगलुरु। तो इक्कीसवें में आपका जो राइट आंसर है वह है बी। तो बी आपका सही आंसर है, बेंगलुरु। बाईसवां क्वेश्चन है जनसांख्यिकीय संक्रमण सिद्धांत के अनुसार जनसांख्यिकीय चक्र में तृतीय चरण निम्नलिखित द्वारा चिन्हित है। उच्च मृत्यु दर कम प्रजनन क्षमता, उच्च प्रजनन क्षमता कम मृत्यु दर, सी है कम प्रजनन क्षमता कम मृत्यु दर, डी है उच्च प्रजनन क्षमता उच्च मृत्यु दर। तो बाईसवें में आपका जो राइट आंसर है वह सी, कम प्रजनन क्षमता कम मृत्यु दर। तो माल्थस ने दिया था जनसांख्यिकीय संक्रमण सिद्धांत, माल्थस। तो माल्थस के द्वारा दिया गया था सिद्धांत। अब हम आते हैं तेईसवां क्वेश्चन। तेईसवां है संसद के प्रत्येक सदन को बुलाने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो संसद के प्रत्येक सदन को बुलाने का अधिकार किसे है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो तेईसवें में आपका जो राइट आंसर है वह सी, लोकसभा अध्यक्ष को संसद के प्रत्येक सदन को बुलाने का अधिकार है अनुच्छेद चौरासी चार के तहत।
अब हम आते हैं अनुच्छेद आर्टिकल उसमें चौबीसवां क्वेश्चन आते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक प्राथमिक बल नहीं है जो समुद्र की धाराओं को प्रभावित करता है? सूर्य द्वारा ताप, कॉर्लियोसिस प्रभाव, बल, गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र। तो चौबीसवें में आपका जो राइट आंसर है वह ए। तो चौबीसवें में आपका राइट आंसर डी है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र। तो डी आपका सही आंसर है। पच्चीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान का प्रावधान उससे संबंधित अनुच्छेद के साथ सही तरीके से जोड़ा गया है? मानव में यातायात का निषेध अनुच्छेद 24, मानव में यातायात का निषेध अनुच्छेद 24, और बी है जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता अनुच्छेद 21, शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 22 ए, किसी भी कारखाने या खान में 14 वर्ष से कम उम्र के किसी भी बच्चे के रोजगार पर प्रतिबंध अनुच्छेद 23, और इसमें है जो आपका सही आंसर है वह है बी। बी मतलब शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 22 ए। तो शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 22 ए सही तरीके से जोड़ा गया है संविधान के प्रावधान के अनुच्छेद के साथ। छब्बीसवां है कि जो आपका इसमें पायरोल्यूसाइट किसका अयस्क है? तो पायरोल्यूसाइट यूरेनियम का अयस्क है, क्रोमियम का है, टाइटेनियम का है, मैग्नीन का है, मैग्नीज का है। तो छब्बीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह है डी, मैग्नीज का पायरोल्यूसाइट मैग्नीज का अयस्क है। और हम अब देखते हैं सत्ताईसवां है, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार राष्ट्रीय कुल प्रजनन दर किस वर्ष के से प्रतिस्थापन दर से नीचे रहने की अपेक्षा है? तो किस वर्ष से नीचे रहेगी इसकी संभावना व्यक्त की गई है 2025 से, 2021 से और 2022 से 2024 से। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वह है सी, तो 2021 से प्रजनन दर नीचे रहने की उम्मीद है। अट्ठाईसवां है, निम्नलिखित में से किसने budget nation solving technologies people 29 problem नामक पुस्तक का सहलेखन किया है? तो 29 प्रॉब्लम सहलेखक किसके साथ किया है? एन चंद्रशेखर, सुंदर पिचाई जी, नंदन नीलकोड़ी, नंदन नीलेकणी और सैम पित्रोदा। जो अट्ठाईसवें में आपका राइट आंसर है, अट्ठाईसवें में आपका राइट आंसर है ए, ए मतलब एन चंद्रशेखरन, एन चंद्रशेखरन। उनतीसवां है, मौर्य प्रशासन के अंतर्गत सीता अध्यक्ष के अधिकारी थे कृषि के, शाही हरम के, खानों के, आयात कर, कस्टम ड्यूटी के। तो उनतीसवें में आपका जो राइट आंसर है वह है ए, ए मतलब कृषि के। तो सीता अध्यक्ष कृषि के अधिकारी होते थे, कृषि की भूमि को सीता अध्यक्ष कहते थे, सीता अध्यक्ष। तो तीसवां है, आप उस क्षेत्र को क्या कहेंगे जो इकतीस सूचकों के बीच सम्मिलित है। वेग समय रेखा चित्र के वक्र के अंतर्गत स्वयं के और समय समय है। निम्नलिखित में से इसमें क्लियर नहीं है दोस्तों, इसको हम छोड़ देते हैं। इकतीसवां क्वेश्चन आते हैं। इकतीसवां है, निम्नलिखित में से कौन भाषा हिंद आर्य इंडो आर्यन भाषा परिवार से संबंधित नहीं है? तो किस भाषा परिवार से संबंधित नहीं आपको बताना है। डोगरी, मुड़ा, पंजाबी, असमिया। तो इकतीसवें में जो आपका राइट आंसर है, इकतीसवें में आपका राइट आंसर ए है, डोगरी। तो डोगरी जो है इंडो आर्यन भाषा परिवार से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है बत्तीसवां, संयुक्त राष्ट्र संघ के मापन के अनुसार एक शहर एक मेगा शहर के रूप में तब अर्हता प्राप्त करता है, तब योग्य होता है जब उसकी जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? दस मिलियन, पाँच मिलियन, पंद्रह मिलियन, बारह मिलियन। तो जो बत्तीसवें में आपका सही आंसर है वह ए, दस मिलियन अगर जनसंख्या हो जाती है तो एक शहर मेगा शहर के रूप में संयुक्त राष्ट्र के अनुसार हो जाता है। इसमें तैंतीसवां क्वेश्चन है, टेरिडोफाइट प्रजनन कैसे करते हैं? टेरिडोफाइट प्रजनन कैसे करते हैं? बीजाणुओं की सहायता से, बीजों की सहायता से, कलिकाओं की सहायता से, डी है परागकणों की सहायता से। तो जो आपका इसमें सही आंसर है वह ए, टेरी टेरिडोफाइट जो प्रजनन करते हैं वह बीजाणु बीजाणुओं की सहायता से करते हैं, बीजाणुओं की सहायता से। चौंतीसवां क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया भारत के संविधान के अनुच्छेद में उल्लिखित है। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद में इकसठ में और तिरसठ में, बासठ में, साठ में। तो जो चौंतीसवें में आपका राइट आंसर है वह ए, अनुच्छेद इकसठ में संविधान में भारतीय राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने की प्रक्रिया के संबंध में अनुच्छेद है, विवरण है। पक्की ओटोगिलिट ओटीगिलिट शीर्षक की कविता संग्रह ए है के शीर्षक रेड्डी द्वारा रचित है। बी है कस्तूरी मुरली कृष्ण, फीवर राय, सूर्य देवरा, राम मोहन राय। तो पैंतीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह है ए, ए मतलब कस्तूरी रंगन द्वारा, ए शिव रेड्डी द्वारा, के शिव रेड्डी द्वारा रचित है पक्की ओटोग्लिट शीर्षक कविता संग्रह। छत्तीसवां है कनाडा ड्यूटेरियम यूरेनियम कंडू रिएक्टर में, जो कि एक प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन रिएक्टर है, मादक मॉडरेटर और शीतलक का कार्य द्वारा किया जाता है। तो भारी जल के द्वारा, हल्का जल के द्वारा, भारी जल आप जानते हैं कि डी टू को ड्यूटेरियम के ऑक्साइड होते हैं, भारी जल, कार्बन डाइऑक्साइड, सोडियम और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, सोडियम का एन ए। इसमें जो आपका सही आंसर है वह इसमें जो आपका सही आंसर है वह है भारी जल ड्यूटेरियम के ऑक्साइड। तो छः हज़ार जल के भाग में एक परसेंट एक भाग शुद्ध जल प्राप्त होता है। तो आप जानते होंगे ड्यूटेरियम की ऑक्साइड को हम भारी जल कहते हैं, डी टू ओ फार्मूला होता है। नेक्स्ट आते हैं सैंतीसवां है, यूके और भारत के शोधकर्ताओं से ने हाथ धोने गाल गाला एक रोबोट विकसित किया है। तो यूके और भारत के शोधकर्ताओं ने हाथ धोने वाला, तो दोस्तों यहाँ पर हाथ धोने वाला एक रोबोट विकसित किया है जिसे नाम दिया है पेपे हेपे होप गोपे। तो सैंतीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह ए पेपे नाम दिया है। तो पीपे नाम पेपे नाम दिया है हाथ धोने वाले हाथ धोने वाले रोबोट का। अड़तीसवां है कामशास्त्र रामानुजन पुरस्कार 2019 से संबंधित है। तो अक्षय वेंकटेश, मंजुल भार्गव, आहम अड़म हार्पर, मरियम मरियम मिर्जा खानी। तो अड़तीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह है सी, सी मतलब अहाँ अड़म हार्पर। तो कामशास्त्र पुरस्कार रामानुजन पुरस्कार अड़म हार्पर को सम्मानित किया गया है 2019 से। उनतालीसवां है 2019 यूएस ओपन पुरुष एकल खिताब किसने जीता? डेनियल मेदेव मेदवेदेव, नोवाक जोकोविच और रोजर फेडरर और राफेल नडाल। तो उनतालीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह है डी, राफेल नडाल को यूएस ओपन प्राप्त किया गया है पुरुष एकल में। तो पुरुष एकल में आपका प्रदान किया गया है इन्हें राफेल नडाल को यूएस ओपन पुरस्कार। तो यह डी आपका सही आंसर है। चालीसवां है 2019 में थोक मूल्य सूचकांक की गणना के लिए वर्ष के रूप में लिया गया है को आधार कब लिया गया है? तो 2013-14 को, 2011-12 को, 2014-15 को, 2012-13 को। तो चालीसवें में जो आपका राइट आंसर है, चालीसवें में आपका राइट आंसर बी है। तो बी 2011-12 को लिया गया है थोक मूल्य सूचकांक की गणना के लिए। इकतालीसवां है निम्नलिखित में से किसे पिगोवियन पिगोवियन कर के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? कार्बन कर टैक्स, दीर्घकालिक पूंजी लाभ कर टैक्स, आयकर, इनकम टैक्स, निगमित कर, कारपोरेट टैक्स। तो इकतालीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह ए कार्बन कर को, कार्बन टैक्स को पिगोवियन कर के रूप में कहा गया है, पिगोवियन कर। तो पिगोवियन टैक्स जो कर है वह कार्बन कर के रूप में उद्धृत किया गया है, वर्गीकृत किया गया है। बयालीसवां है एचिसन कमीशन अठारह सौ छियासी को जो सुधारों की सिफारिश की नियुक्त किया गया था वह किससे संबंधित है? भारतीय न्यायिक प्रणाली, भारतीय नागरिक सेवाएं, सशस्त्र रियासतों का प्रशासन। तो बयालीसवें में आपका राइट आंसर है बी, भारतीय नागरिक सेवाओं में एचिसन कमीशन उन्नीस सौ अठारह सौ छियासी को जो सुधारों की सिफारिश के लिए नियुक्त किया गया था, भारतीय नागरिक सेवाओं की सिफारिशों के।
तिरालीसवां है, भारतीय प्राचीन भारतीय दर्शन के अनुसार पुरुषार्थ के जीवन का चार लक्षणों में से क्या सम्मिलित नहीं है? काम, अर्थ, यश, मोक्ष। तो तिरालीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह सी, यश को सम्मिलित नहीं किया गया है चार लक्षणों में से। और आते हैं चौवालीसवां है, मनुष्यों में हिचकी समानता निम्नलिखित में से किसके नीचे की ओर स्थान परिवर्तित शिफ्टिंग के कारण होती है? मध्यपट, कतन नली, कतनली और फेफड़े, श्वास नली। तो चवालीसवें में जो आपका राइट आंसर है ए, मध्यपट। मध्यपट मनुष्य में हिचकी सामान्यतः मध्यपट के नीचे की ओर परिवर्तित होने पर होती है, आती है। पैंतालीसवां है, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था सिद्धांत के आधार पर पहली औद्योगिक नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? नीति ने सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों के संचालन के क्षेत्रों को स्पष्ट रूप से सीमांकित किया। तो 1948 में, उन्नीस सौ बासठ में, 1950 में, उन्नीस सौ उनसठ में। तो पैंतालीसवें में आपका जो राइट आंसर है वह है ए, ए मतलब 1948 में, 1948 में। आते हैं छियालीसवां क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में एक स्वदेशी समुदाय, एक स्वदेशी समुदाय द्वारा कल्पना का फसल उगाया जाता है, फसल उत्सव मनाया जाता है? तो 10 समुदाय द्वारा क्या कल्पना का फसल उत्सव मनाया जाता है? कर्नाटक में, झारखंड में, उड़ीसा में, मध्य प्रदेश में। तो छियालीसवें में जो आपका राइट आंसर है वह है ए, कर्नाटक में। तो कर्नाटक में फसल उगाया जाता है, फसल उत्सव मनाया जाता है। सैंतालीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड प्रदान करती है? तो ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड कौन सी संस्था प्रदान करती है? Infosys foundation, Gates foundation, Infosys foundation, Gates foundation और Bill and Melinda Gates foundation और कोका कोला फाउंडेशन और इसमें है फोर्ड फाउंडेशन। तो जो आपका सैंतालीसवें में राइट आंसर है वह है बी, बी मतलब Bill and Melinda Gates foundation. तो यहाँ पर फाउंडेशन बना लीजिएगा, फाउंडेशन, तो इसमें बी आपका सही आंसर है। अड़तालीसवां है, सूरी बगल और पाजा किस राज्य के जोक या यंत्र हैं? तो सूरी और बगल क्या है इसमें आपका हम देख सकते हैं ऑप्शन, ऑप्शन है उड़ीसा, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, गुजरात। तो जो ये जनजातियां हैं वह कहाँ की हैं? गुजरात के। तो जो, तो यहाँ पर क्या था, सूरी बगल और पाजा किस राज्य के लोक नृत्य हैं, यंत्र हैं? तो इसमें है गुजरात के। उनचासवां है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत में पूंजी बाजार को विनियमित नहीं करता है? तो पूंजी बाजार को कौन नियमित नहीं करता है? और इरडा, वित्त मंत्रालय, आरबीआई, सेबी। तो जो आपका उनचासवें में राइट आंसर है वह ए, इरडा जो है वह पूंजी बाजार को विनियमित नहीं करता है, वित्त मंत्रालय, आरबीआई, सेबी नियमित करते हैं।
और पचासवां और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल भारत की विशालतम संरक्षित आर्द्र भूमि है? तो ए है नदी, गंगा नदी का सर्वभाग, और बी है बिम्बनाट केवल कोल, पुलकट झील, सुंदरवन। तो दोस्तों जो डी में आपका है आंसर, राइट आंसर है सुंदरवन। तो सुंदरवन आपका सही आंसर है जो संरक्षित आर्द्र भूमि है। दोस्तों हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। धन्यवाद।